Hello friends, welcome to Educational Hix. Today we are going to start chapter 16 water a precious resource का ये सेकंड पार्ट है गाइस। अगर आप लोगों ने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो पहले जाकर के आप लोग फर्स्ट पार्ट देखिए, फिर आप लोग सेकंड पार्ट देखिए। फर्स्ट पार्ट में हमने बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की हैं। हमने डिस्कस किया है वर्ल्ड water डे के बारे में और कितनी अवेलेबिलिटी है अर्थ पे water की, ये हमने देखा है। हमने एक्टिविटी देखे हैं और हमने फॉर्म्स ऑफ water देखा है, सॉलिड लिक्विड गैस के फॉर्म में पाया जाता है। तो ये सारी चीज़ें हमने देखी हैं और अब हम सेकंड पार्ट ये स्टार्ट कर रहे हैं गाइस। और अगर आपने अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर नहीं किया है तो जल्दी जल्दी शेयर करिए। और मैं रेगुलर नोटिस कर रही हूँ कि कौन सा बच्चा रेगुलर है इस सीरीज़ में, सेवन्थ की जो साइंस की सीरीज़ चल रही है। तो चलिए हम देखते हैं पीडीएफ की तरफ। तो फर्स्ट पार्ट में हमने आप लोगों से कहा था कि ये एक्टिविटी आप लोग खुद से सॉल्व करोगे, लेकिन मैंने नोटिस किया कि जनरली सारे टीचर इसको स्किप कर देते हैं इस पार्ट को, तो इस वजह से ये पार्ट जो है मैं सॉल्व करवा देती हूँ। ये जो वन टू सेवन लिखे हुए हैं जम्बल्ड फॉर्म में, और फर्स्ट पार्ट में मैंने आपको water साइकिल समझा दिया था, लेकिन मैंने ये सॉल्व नहीं करवाया था। अब देखो, ये फर्स्ट में ये जो जम्बल्ड फॉर्म में लिखे हैं तो फर्स्ट बनेगा ग्राउंड water एंड सेकंड बनेगा अपना इवोपोरेशन और थर्ड बनेगा अपना कंडेंसेशन बन जाएगा एंड फोर्थ क्लाउड्स बन जाएगा एंड फिफ्थ हमारा बन जाएगा ट्रांसपीरेशन बन जाएगा एंड सिक्स हमारा बनेगा इनफिल्ट्रेशन एंड सेवन्थ हमारा बनेगा प्रेसिपिटेशन। और हमने आपको water साइकिल भी समझा दिया था कि पहले हमारा क्या होता है, पहले इनफिल्ट्रेशन होता है, यानी कि पहले पानी ग्राउंड water में स्टोर होता है, उसके बाद क्या होता है, इवोपोरेशन होता है, यानी कि भाप के रूप में पानी ऊपर उठता है। देन कंडेंसेशन होता है, यानी क्लाउड्स बनते हैं। फिर क्या होता है, फिर बारिश होता है, यानी प्रेसिपिटेशन होता है। बारिश होता है, अगेन फिर से वही प्रोसेस चलता रहता है, इनफिल्ट्रेशन होता है, फिर से इवोपोरेशन होता है, अगेन कंडेंसेशन होता है, फिर से प्रेसिपिटेशन होता है। ये मैंने आपको करवा दिया है। ये जम्बल्ड फॉर्म में जो था ये टफ था, लेकिन मैंने एक बच्चे से, बच्चे को ये नोटिस नहीं किया जिन्होंने ये क्वेश्चन किया हो कमेंट बॉक्स में। तो ये चीज़ें आप लोग वन टू थ्री ये आप सॉल्व कर लेना। ये जम्बल्ड फॉर्म हमने सॉल्व करा दिया है। अब हम आगे देखते हैं, ये तो पिछले पार्ट का जो हम बताए थे करवाएंगे वो देखते हैं। तो ground water as an important source of water. Ground water वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है हमारे, जो हम water यूज़ करते हैं उसमें ग्राउंड water का बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब हम देखते हैं, if we dig a hole in ground near a water body we may find that the soil is moist. जब हम मिट्टी में डिग करते हैं, खुदाई करते हैं, तो देखते हैं एक लेवल के बाद, एक टाइम के बाद हमें वो जो मिट्टी है वो हमें मॉइस्चर उसमें दिखने लगता है, उसमें नमी दिखने लगती है। ऐसा क्यों होता है? The moisture in the soil indicates the presence of water underground. जो है, जो मॉइस्चर दिखता है सॉइल में वो ये इंडिकेट करता है कि अब नीचे जो है water है, अंडरग्राउंड water अवेलेबल है, इस वजह से हमें मॉइस्चर दिखता है। If we dig deeper and deeper, we would reach a level where all space between particles of soil and gaps between rocks are filled with water. जब हम बहुत डीपर जाते हैं, हम खुदाई करते जाते हैं, करते जाते हैं, तब हम एक लेवल पे ऐसे पहुंचते हैं जहाँ पे हमें दिखता है जो मिट्टी के पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में जो गैप होता है उसमें water फिल होता है, तो हम ये देखते हैं। उसके बाद हम क्या देखते हैं कि the upper level of the water layer जो होता है ये the upper level of this layer is called water table, यानी कि जहाँ से हमें मॉइस्चर दिखना शुरू हो जाता है उसके अपर लेवल को हम कहते हैं water टेबल, यानी water टेबल के नीचे हमारा क्या होगा, पानी होगा। Water टेबल के नीचे हमारा अंडरग्राउंड water के नीचे हमारा पानी अवेलेबल होगा। द water टेबल ये क्या होता है, varies from place to place. जो ये water टेबल है हमारा ये प्लेस टू प्लेस वेरी करता है कि यानी कहीं पे ये देखो कैसे अभी, and it may even change at the given places, और ये प्लेस टू प्लेस अभी वेरी करता है। हमने बताया the water table may be at depth of less than a metre और may be several metre below the ground. कहीं पे वो जल्दी मिल जाता है हमें water टेबल, कहीं पे हमें बहुत मीटर बाद मिलता है, ठीक है, बहुत खुदाई करने के बाद मिलता है, कहीं पे थोड़ी कम खुदाई करने के बाद मिल जाता है। तो ये जगह जगह पे डिपेंड करता है कि कहाँ पे कितना पानी अवेलेबल है। The water found below the water table is called ground water. जो water टेबल के नीचे पानी अवेलेबल होता है उसी को हम ग्राउंड water कहते हैं। This is the source of this ground water, यही सोर्स है इस ग्राउंड water का। अब देखो द रेन water, अब ये आता कहाँ से है ग्राउंड water, अब हम इसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं। The rain water and water from other sources such as rivers and ponds seeps through the soil and fills the empty spaces and cracks deep below the grounds. अब देखो ये सीपिंग ऑफ जो पानी को सोख लेते हैं, यानी कि जो रेन water होते हैं या फिर जो रिवर का पानी होता है, पॉन्ड का पानी होता है, इसे क्या करते हैं, मिट्टी जो होती है इसे सीप कर जाती है, इसे सोख जाती है, और जो इनमें पोर्स होते हैं, जो क्रैक्स होते हैं मिट्टी के बीच में, उस पार्टिकल्स के बीच में ये एडजस्ट हो जाते हैं। और क्या होता है, this process of seeping of water into the ground is called infiltration. अभी हमने उस एक्टिविटी में देखा था इनफिल्ट्रेशन के बारे में, यानी कि जो ये सीपिंग ऑफ water है दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, मतलब ये इनफिल्ट्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। जो ये सीपिंग ऑफ water है यानी कि water को जो सोख रहा है ये सॉइल, इसी को हम कहते हैं इनफिल्ट्रेशन।
अब हम आगे देखते हैं, the ground water thus gets recharge by this process. अब जब हम ग्राउंड से water को निकालते हैं तो इस प्रोसेस को रिचार्ज भी होना चाहिए, और रिचार्ज वो किस तरह से होता है, इनफिल्ट्रेशन से होता है। अब हम आगे देखते हैं एक्वाफर क्या होता है। At place the ground water is stored between layer of hard rocks below the water table, this is known as aquifer. अब जो ये प्लेस होता है ग्राउंड water का, अभी देखो जो हार्ड रॉक के, जो अभी हमने देखा कि मिट्टी जो है वो कैसे सीप कर रही है, seeping of water into the ground is called infiltration. लेकिन at place the ground water is stored between layer of hard rocks, जो, जो हार्ड हमारे रॉक होते हैं यानी पत्थर कह लो आप उसे, उसके बीच में जो पानी हमारा स्टोर होता है उसे हम एक्विफायर कहते हैं। लेकिन water in the aquifer can be usually pumped out with the help of tubewells और हैंड पंप्स। उसे हम हैंड पंप और ट्यूबवेल के थ्रू जो है हम उसको बाहर निकालते हैं एक्विफायर से पानी। जहाँ पे हार्ड रॉक होते हैं उनके बीच में जो पानी कलेक्ट होता है उसे हम एक्विफायर कहते हैं। और इनफिल्ट्रेशन हमारा होता है सीपिंग ऑफ water. अब आपने देखा ही होगा, have you even been to a site where construction work is going on, जहाँ पे ये कंस्ट्रक्शन यानी कि मकान वकान बनने का काम चल रहा होता है, वहाँ पे आप क्या ऑब्जर्व करोगे। अभी इस एक्टिविटी को, अभी इस, इस चीज़ को हम आपको समझा देते हैं। वहाँ पे आप क्या ऑब्जर्व करोगे कि ये वर्कर्स जो होते हैं ये पानी कहाँ से लाते हैं इस कंस्ट्रक्शन के लिए। Maybe you have seen boring being done at such sites to reach the water table. Boring भी होता है, आप लोग देखते होंगे, water टेबल तक पहुँचने के लिए यानी कि पानी तक पहुँचने के लिए बोरिंग कराया जाता है, यानी बहुत ज़्यादा डिगिंग कराया जाता है डीप। और आप क्या करो, इंक्वायर करो फ्रॉम द पीपल वॉकिंग, जो, जो इस, अ, प्ले को एक्टिव, मतलब इस, अ, जहाँ पे आप कंस्ट्रक्शन का वर्क हो रहा होता है वहाँ पे जो डिग करते हैं उनसे आप पूछो कि कितना खुदाई करने के बाद ये मिलता है और ये कैसे इफेक्ट डालता है water टेबल पे, कि ये कैसे इफेक्ट डालता है, कहाँ पे कै-, कितना water टेबल होता है, कहाँ पे कितनी मीटर खुदाई करने पे हमें मिलती है। अब ये देखो कि ये एक्विफायर है और यहाँ पे देखो पंप के थ्रू पानी को निकाला जा रहा है और कैसे ये रेन के थ्रू प्रेसिपिटेशन होता है यानी रेन होता है, फिर एक्विफायर में कैसे रिचार्ज हो रहा है प्रोसेस, यानी एक्विफायर से हैंडपंप के थ्रू निकाला जा रहा है, फिर अगेन बारिश हो रही है, कैसे ये रिचार्ज हो रहा है ये प्रोसेस, इसमें यही दिखाने की इस इमेज में यही कोशिश की गई है। अब हम इसके आगे देखेंगे how will it affect the water table. अब हम देखेंगे डेप्लीशन ऑफ water टेबल। कहीं पे हमें water टेबल पहले मिल जाता है, कभी कहीं पे बाद में मिलता है। अभी हमने देखा था, बात किया था कि ये प्लेस टू प्लेस वेरी करता है, तो हम उसी के बारे में देखेंगे। Water drawn from under the ground gets restored by seepage of rain water. अभी हमने देखा था सीपिंग के बारे में, हमने देखा था कि रेन water को कैसे सीप कर करके वो फिर से रिचार्ज होता है, रिस्टोर होता है हमारा ground water. The water table does not get affected as long as we draw as much water as is replenished by natural process. Natural process के थ्रू अगर ये जो हमारा ग्राउंड water है ये रिप्लेनिश्ड होता है, यानी कि फिर से आ जाता है, तो इस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, यानी कि हम जितना पानी निकाल रहे हैं अगर उतना पानी फिर से रिचार्ज हो जा रहा है तो कोई इस पर फ़र्क नहीं पड़ेगा हमारे water टेबल पे ही जो हमने पढ़ा है। लेकिन water table may be go down if the water is not sufficiently replenished. अगर water टेबल से मतलब हम ग्राउंड water से जितना पानी निकाल रहे हैं अगर वो उतना फिर से फुलफिल नहीं हुआ, रिचार्ज नहीं हुआ, तो water टेबल पे फ़र्क पड़ सकता है, और अगर उतना रिचार्ज हो जा रहा है तो water टेबल पे फ़र्क नहीं पड़ेगा। This may happen due to due to many reasons. ये बहुत सारे रीजन की वजह से होता है। इंक्रीजिंग इन पॉपुलेशन, इंडस्ट्रियल और और एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ और भी बहुत सारे कॉमन फैक्टर्स हैं जो कि इफेक्ट डालते हैं water टेबल पे। अब हम देखते हैं कि scanty rainfalls is another factor that may deplete the water table. अब जब जहाँ पे कम बारिश होगी वहाँ पे जाहिर सी बात है कि water टेबल हमें बहुत नीचे और मीटर खुदाई करने के बाद मिलेगा। Yet another factor affecting water table could be deforestation and it decrease the in the effective area for seepage in water. अब जब पेड़ पौधे ही नहीं रहेंगे, हम जब मतलब पेड़ पौधों को काटते चलेंगे, डिफॉरेस्टेशन करेंगे, हमें तो एफॉरेस्टेशन करना चाहिए, हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट को लगाना चाहिए। लेकिन जब हम पेड़ों की कटाई ही करते रहेंगे तो ये भी एक फैक्टर है जो water टेबल हमारा नीचे होता चला जाएगा। और भी बहुत सारे होते हैं, हम देखो डिफॉरेस्टेशन करने के बाद वहाँ कंस्ट्रक्शन का काम शुरू हो जाता है, वहाँ पे कैसे जो है पक्के चीज़ें बनने लगती हैं, यानी कि जब सीमेंट आ जाएगा ऊपर से तो वो सीपेज कैसे करने देगा। आप देखोगे हरी घास में जितना अच्छे से मिट्टी में सीपेज होता है और सीमेंट अगर ऊपर आ जाएगा तो वो सीपेज करने ही नहीं देगा, तो इससे भी ग्राउंड water पे फ़र्क पड़ेगा। अब हम देखते हैं इंक्रीजिंग पॉपुलेशन को थोड़ा सा डिटेल में। इंक्रीजिंग पॉपुलेशन में क्या है, increasing population creates demand for construction of houses, shops, offices, roads, बहुत सारी चीज़ों की ये डिमांड करते हैं। जब पॉपुलेशन बढ़ेगी तो लोग शॉप्स खोलेंगे, ऑफिसेज खोलेंगे, रोड्स बनेंगी, पेवमेंट्स बनेंगे, तो ये सारी चीज़ें जब डिमांड होंगी तो this decrease the open areas like parks and playgrounds. और जब सड़क बनेगी तो जाहिर सी बात है जो खुले ओपन एरिया रहेंगे वहाँ पे कमी आएगी। This is in turn decrease the seepage of rain water into the ground. तो अभी मैंने बताया जब रोड बन जाएंगे तो वहाँ पे सीपेज कैसे होगा water का, ग्राउंड में water नहीं जा पाएगा। What could be the consequences, इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, इसका परिणाम क्या होगा। रिकॉल that अब पक्का फ्लोर जो होता है जिस पे सीमेंट लगा होता है does not allow water to seep it easily. वो पानी को, मिट्टी जो है वो पानी को कंज्यूम नहीं कर सकती है, तब सीपेज की प्रॉब्लम आ जाएगी अगर ऊपर से फ्लोर आ जाएगा तो। वाइल इन अ ग्रास, जो ग्रास का लॉन होता है उसमें water seeps through in no time.
जो ग्रास का लॉन होता है वहाँ पे पानी ईजिली सीप हो जाता है, ईजिली ग्राउंड water में चला जाता है। तो ये बहुत बड़ा फैक्टर है। Moreover a huge amount of water is required to construct work. अब कंस्ट्रक्शन के वर्क में बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत पड़ती है और ये पानी अक्सर क्या होते हैं, often ground water is used for this purpose. और अक्सर ऐसे काम में बोरिंग करके, अभी हमने देखा कंस्ट्रक्शन में कैसे बोरिंग करके water टेबल तक पहुंचा जाता है, फिर वहीं से उसी ग्राउंड water को यूज़ किया जाता है कंस्ट्रक्शन के काम में। सो ऑन। अब देखो एक तरफ से हम क्या देख रहे हैं, on one hand we are consuming more ground water and on the other we are allowing lesser water to seep into the ground. एक तरफ तो हम पानी को ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूम कर रहे हैं कंस्ट्रक्शन के वर्क में और दूसरी तरफ से हम ग्राउंड को सीप भी नहीं करने दे रहे हैं, मिट्टी को सीप नहीं करने दे रहे हैं, फ्लोर बना बना कर, सड़क बनाकर और सारी चीज़ें हम कंज्यूम कर ले रहे हैं, पेड़ काट रहे हैं। तो ये सारे फैक्टर होते हैं जिससे water टेबल नीचे चला जाता है हमारा। This results in depletion of water table. ये हमें बताया, यही रिजल्ट है, water टेबल जो घटता चला जा रहा है, नीचे चला जा रहा है। In fact the water table in some part of many cities has gone down to alarming low level. बहुत ज़्यादा नीचे चला गया है। तो ये हमें सोचने की बात है, water टेबल जो इतना नीचे हो जा रहा है, ठीक है, ये बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन बनती चली जा रही है। अब हमने देख लिया पॉपुलेशन फैक्टर। अब हम देखेंगे इंक्रीजिंग इंडस्ट्रीज़। इंक्रीजिंग इंडस्ट्रीज़ ये भी एक फैक्टर है। Water is used by all the industries. Almost everything that we use need water somewhere in its production process. तो हम देखते हैं इंडस्ट्री में तो बहुत ज़्यादा water यूज़ होता है हमारा, हर जगह पे water ही यूज़ होता है, प्रोडक्शन प्रोसेस में भी हमारा water यूज़ होता है। The number of industries in increasingly continuously, जो इंडस्ट्री है ये लगातार बढ़ती ही चली जा रही है। The number of industries is increasing continuously, लगातार बढ़ती चली जा रही है। तो इससे क्या होगा, water used by the most of the industries is drawn from the ground. Ground से ही तो पानी को यूज, यूज़ करेंगे। अब आपको 16.4 में क्या कहा जा रहा है कि आप कुछ इंडस्ट्री के नेम को आप लिखो जिससे आप फैमिलियर हो। Make a list of this products obtain from these, और उससे जो आप प्रोडक्ट यूज़ करते हो, आप लेते हो, अपने डेली लाइफ में यूज़ करते हो, और उसको डिस्कस करो with your teacher, parents, your colleagues, how to growing industries activities ये रिस्पॉन्सिबल है for the depletion of water table, जो इतना नीचे चला जा रहा है water टेबल, इसमें क्या ये किस तरह से रिस्पॉन्सिबल है ये, ये इंडस्ट्री। एंड नेक्स्ट फैक्टर अब आप देखोगे एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्रीकल्चर तो हमारा चल ही नहीं सकता है विदाउट water, वैसे तो कोई भी नहीं चल सकता है। अब एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ में हम क्या देखेंगे, अब majority of farmers in India depend upon rains for irrigation their crops. अब क्रॉप्स है तो उसको इरिगेशन सिंचाई करनी ही पड़ेगी, और वो बहुत ज़्यादा किसान मेजोरिटी में होते हैं जो डिपेंड होते हैं रेन्स पे, बारिश पे डिपेंड होते हैं। Irrigation system such as canals are, canals मतलब यानी नहर, आप समझ ही रहे होगे, there only a few places, नहर जो है वो कुछ ही जगह पे अवेलेबल है। इवन दिस सिस्टम में suffer from lack of water due to erratic rainfall. अब रेनफॉल कहीं पे बहुत कम होता है, कहीं पे बहुत ज़्यादा, अभी हम इसका भी आगे देखेंगे फैक्टर कैसे है। Therefore farmers have to use ground water for irrigation. इसी वजह से ग्राउंड water को यूज़ करते हैं वो, देखते हो आप पंप के थ्रू, अ, जो है किसान, क्योंकि हर जगह पे कैनाल अवेलेबल नहीं होते हैं। अब पॉपुलेशन प्रोसेस, जो पॉपुलेशन प्रेशर है ऑन एग्रीकल्चर फोर्स, अब ये फोर्स ही तो करते हैं increasing use of ground water. अब इसमें भी पॉपुलेशन ही कहीं ना कहीं फैक्टर है। तो day by day this results in depletion of water table. अब एग्रीकल्चर भी एक रीज़न है, एक फैक्टर है जो कि, अ, डिप्लीशन ऑफ water टेबल में हम देखने को हमें मिल रहा है। किस तरह से वो हर जगह पे नहर अवेलेबल नहीं होता है, इस वजह से वो ग्राउंड water यूज़ करते हैं, तो ये भी एक डिप्लीशन का रीज़न है। अब हम मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ देखेंगे, distribution of water. Distribution of water आप देखिए सुनते ही रहे होगे कि कभी देखो यहाँ बाढ़ आ जा रहा है, यहाँ सूखा पड़ रहा है, तो यही है main distribution of water. The distribution of water over the globe is quite uneven due to number of factors. बहुत सारे फैक्टर होते हैं जिसकी वजह से distribution of water on the earth वो अनइवन रहता है हर जगह पे, कहीं बाढ़ आ रहा है तो कहीं सूखा पड़ रहा है। Some places have good amount of rain and are water rich. जहाँ पे अच्छी बारिश होती है वहाँ पे पानी की बिल्कुल कमी नहीं होती है। On the other hand there are desert which have scanty rainfall. अब डेजर्ट में आप देख लो वहाँ पे कितना कम बारिश होता है। India is a vast country, India, India बहुत बड़ा कंट्री है, ये तो आपको पता ही है। And the rainfall is not the same everywhere, हर जगह पे सेम नहीं है rainfall. Some region have excessive rainfall whiles, अब आप सम जगह पे देखोगे, कहीं कहीं आप देखोगे कि बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, while some others have very little rainfall. आप कहीं कहीं पे देखोगे बहुत कम बारिश हो रही है। एक्सेसिव रेन कॉज फ्लड्स, अभी मैंने बताया जब जहाँ पे ज़्यादा बारिश होगी वहाँ पे बाढ़ आ जाएगा। Whereas the absence of rains result in drought, जहाँ पे पानी कम रहेगी, बहुत कम बारिश होगी, वहाँ पे सूखा पड़ जाएगा। Therefore some regions, some regions in our country may have floods while other may suffer from droughts at the same time. एक ही टाइम पे कहीं कहीं बारिश ज़्यादा होता है तो लोग बाढ़ से परेशान रहते हैं और सेम टाइम पे ही सूखे से भी लोग परेशान, परेशान रहते हैं। तो आपको अब क्या करना है, एक्टिविटी 16.5 देखना है।
यहाँ पे आपको क्या करना है, गिवन हियर द रेनफॉल, अभी आपको मैप देखने को मिलेगा इंडिया का। It gives the average annual rainfall in different regions in our country. जहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट रीजन पे किस तरह से बारिश कितना सेंटीमीटर में हो रहा है ये आपको इस मैप में देखने को मिलेगा। और आपको क्या करना है, locate on the map the place you live in, जहाँ पे आप रहते हो आप उस प्लेस को लोकेट करना। Are you blessed with sufficient rainfall और नॉट, आपको सफिशिएंट रेनफॉल मिल रहा है कि नहीं, आप ये देखना। In this sufficient water available in your area, जो जहाँ पे भी आप रहते हो, is there sufficient water available in your area throughout the year, क्या आप पूरे साल रहता है वहाँ पे सफिशिएंट water कि नहीं। It may be possible that we are living in the area where there is sufficient rainfall, और हम ये भी कह सकते हैं कि there is shortage of rainfall. हम देखते हैं कहाँ पे कौन रहता है, ठीक है। आप, आप अपने जहाँ पे भी आप रहते हो वहाँ पे लोकेट करना मैप में। Can we attribute this to mismanagement of the water resources, ठीक है। अब water मैनेजमेंट हम देखेंगे, और आपने सिक्स क्लास में ये भी पढ़ा होगा कि सप्लाई ऑफ water इज कैसे सिविक बॉडीज़ के थ्रू होता है। पहले मैप देख लेते हैं। ये है इंडिया का मैप, आपको वैसे भी पता होना चाहिए कि हमारा देखो वेस्ट में, नॉर्थ वेस्ट कह सकते हो पाकिस्तान है, इधर हमारा ईस्ट में नॉर्थ ईस्ट कह सकते हो चाइना है, इधर भूटान है, नेपाल है, बांग्लादेश बीच में है, इधर म्यांमार है। ये सारी चीज़ें आप देखते हो। अब देखो जो डार्क ब्लू में है वहाँ पे अब 400 सेंटीमीटर रेनफॉल इन सेंटीमीटर में देख रहे हो, यानी कि जो ये कोस्टल एरियाज है इधर से थोड़ा सा ले लो, और इधर जहाँ पे सेवन सिस्टर्स हैं यानी अरुणाचल प्रदेश, असम, ये सब देखो यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा बारिश होती है। इधर देखो ऊपर उत्तराखंड में थोड़ा डॉट डॉट बना है, जहाँ पे डार्क है वहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है। देखो साउथ मतलब इधर में देखो साउथ में ये कोस्टल एरिया में, और इधर भूटान साइड में सेवन सिस्टर्स जहाँ पे हैं अरुणाचल प्रदेश, असम और त्रिपुरा, मिजोरम, ये यहाँ पे भी, और इधर उत्तराखंड में भी थ्री डॉट्स देखो बने हैं, डार्क है। और यहाँ पे जो हंड्रेड टू टू हंड्रेड है इधर ये रीजन है उड़ीसा, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, और थोड़ा सा हमारा बिहार वाला रीजन, थोड़ा थोड़ा यूपी का भी रीजन आ जाएगा, और इधर तमिलनाडु, ये सारे हैं। और जहाँ पे ये एकदम ही ज़ीरो टू ट्वेंटी हैं, अब यहाँ पे सूखा पड़ेगा, यहाँ राजस्थान, हरियाणा, थोड़ा सा पंजाब का साइड, ये सारे आ जाएंगे, थोड़ा सा गुजरात का भी। तो ये सारा अगर आपको मैप में पता है कहाँ कौन सा स्टेट है तो ईजिली आप इसको वेरीफाई कर सकोगे कि कहाँ पे ज़्यादा बारिश हो रही है, कहाँ पे कम। जितना जहाँ डार्क है उतना ज़्यादा बारिश, जहाँ पे लोअर है लाइट कलर का है वहाँ पे कम बारिश, ठीक है। तो अब हम आगे देखते हैं कि कैसे हमें, हमें बताया गया ना आगे कि बहुत जगह पे सिविक बॉडीज़ जो होती हैं वो पाइप बिछाती हैं, पाइप अंडरग्राउंड में जाया लगाया गया रहता है, जिसके थ्रू लोगों को water मिलता है। When the civic authorities supply water through pipes, not all of it may reach the destination. और आप इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखोगे, you might have seen water supply pipes leaking and a lot of water gushing out of the pipes. It is the responsibility of the civic authority to prevent such wastage of precious water. अब इतना कीमती पानी है, चैप्टर का नेम ही प्रीशियस water है, तो आप देखोगे ये जो सिविक बॉडी होती हैं इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि कहीं कहीं पाइप में लीकेज होता है, कहीं कहीं पे ऐसे पानी वेस्ट होता रहता है, तो इस वेस्टेज ऑफ पानी को इनको प्रिवेंट करना चाहिए और इस प्रीशियस water को सेव करना चाहिए। ये किस वजह से होता है? मिस मैनेजमेंट की वजह से होता है। और किस वजह से होता है? मिसमैनेजमेंट ऑफ वेस्टेज, ये क्या कर देते हैं, may take place at the level of individual also. अब देखो ये यहाँ पे सिविक अथॉरिटी का काम है कि इसको प्रिवेंट करे, लेकिन ऐसे ही छोटे-छोटे जो है मिसमैनेजमेंट की वजह से हम लोग भी, हम लोग को खुद पे भी ध्यान देना चाहिए कि घर में कहीं टैप खुला तो नहीं है, कहीं लीक तो नहीं हो रहा है, कहीं पानी वेस्ट तो नहीं हो रहा है, हम ब्रश करते टाइम नल को पाइप को खुला तो नहीं छोड़े हैं। ये सारी चीज़ें हमारे इंडिविजुअल भी, हमारा भी कुछ कर्तव्य बनता है, हमारी भी कुछ ड्यूटी होती है कि पानी को हम सेव करें, ठीक है। अब देखो आगे आप क्या देखोगे, नोइंगली और unknowingly waste water while brushing teeth. अभी मैंने बताया shaving, bathing, washing and during many other activities. आप भी चाहे आप जानबूझकर कर रहे हो या अनजाने में हो रहा है, जो आप वेस्टेज ऑफ water करते हो, चाहे ब्रश करते टाइम, चाहे शेविंग करते टाइम और भी बहुत सारी एक्टिविटी करते टाइम, तो उस लीकेज ऑफ, उस पानी के वेस्टेज को आपको क्या करना है, सेव करना है। लीकिंग टैप, अब ये तो कॉमन, मतलब लगभग लगभग सब घर में ये आपको मिल ही जाता है कि टैप लीक करना है, लोग उसको इग्नोर मार देते हैं बहुत बारी। लेकिन आज से आप अपने पेरेंट्स को भी बताओगे, अपने रिलेटिव्स को भी बताओगे कि वो ऐसे ना इग्नोर मारें। और लीकिंग जो है ये टैप्स का, ये तो एक नॉर्मल सा प्रॉब्लम है। Another source of huge water wastage, इससे बहुत ज़्यादा water, water हमारा वेस्ट होता है। We waste water as though we do not need water the next time. आप ऐसे water को मत वेस्ट करो कि आपको नेक्स्ट टाइम चाहिए कि नहीं चाहिए। अब देखो, we have seen that most of the water that we get as rainfall just flow away. This is waste of a precious natural resource. हम देखते हैं बारिश होता है और वो पानी ऐसे ही बह जाता है, ऐसे ही फ्लो हो जाता है, तो ये भी हमारा एक वेस्टेज ऑफ water है, ये भी एक तरीका है, मतलब वेस्ट हो रहा है water, उसे हमें सेव करना चाहिए। The rain water can be used to reach the ground water. This is referred as an water harvesting. इसे हम water हार्वेस्टिंग कहते हैं। जो बारिश हो रहा है उसे हम ग्राउंड water में सेव करें, ग्राउंड water तक पहुंचाएं, और उसको कई बार हम अपने घर में भी सेव कर सकते हैं। अभी हम आगे देखते हैं, इसी को हम रेन water हार्वेस्टिंग कहते हैं।
जिसके बारे में आप क्लास सिक्स में पढ़ ही चुके हो, about which you have learn in in class six. ठीक है, आप क्लास सिक्स में, वो अलग बात है अगर आप ध्यान से नहीं पढ़े हो तो। और आपको क्या करना है, फाइंड आउट करना है if the buildings in your neighbourhood have water harvesting system installed. अब देखो बिल्डिंग में भी water हार्वेस्टिंग सिस्टम को इंस्टॉल किया जाता है, आप उसको, आपको उसको फाइंड आउट करना है, यानी बारिश होता है तो पानी वहाँ पे रिस्टोर हो जाता है और जिसे हम बाद में यूज़ कर लेते हैं। अब हम आगे देखते हैं, we have at many places in India and old age, पुराने टाइम पे एक प्रैक्टिस होती थी of water storage and water recharge like a baoris. एक बावरीज एक प्रैक्टिस होता था, एक मतलब प्रथा कह सकते हैं हम, जहाँ पे बारिश के पानी को हम इकट्ठा करते थे पुराने टाइम में। लेकिन बावरीज वॉज मतलब जैसे बताया ना पुराने टाइम में होता है, बावरी was the traditional way to collecting water. बताया ना ट्रेडिशनल वे था, यानी कि लोग इसको करते थे। लेकिन टाइम आता गया, with the time baoris fell into, लोग इसको यूज़ करना छोड़ दिए, इसमें गार्बेज फेंकने लगे, started piling of in reservoirs, जहाँ पे ये बावरीज बने होते थे वहाँ पे लोग अपना गार्बेज फेंक देते थे, कूड़ा ये कर देते थे, मतलब उसको धीरे धीरे यूज़ करना लोगों ने बंद कर दिया। लेकिन अब एक अच्छी चीज़ है, however because of the acute water shortage, अब लोगों ने water शॉर्टेज इतना ज़्यादा देखा कि water की प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा बढ़ रही है, पीपल इन दीज एरियाज वो क्या किए, हैव हैड टू रीथिंक, इसके बारे में फिर से उन्हें सोचना चाहिए और सोचते भी हैं। People in these areas have had to rethink, the baoris are being revived. Baoris को जो है फिर से शुरू किया गया। Today the situation is that in spite of scanty rains these places are managing their water needs well. अब बताओ ऐसे जहाँ ऐसे प्लेसेस पे जहाँ पे बावरीज जैसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं वहाँ पे भले ही कमी हो लेकिन लोग जो हैं भले ही कम पानी हो लेकिन लोग उसको इतने अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ करते हैं और water को रिस्टोर करते हैं, जिस वजह से वहाँ पे बिल्कुल लोगों को फील ही नहीं होता। अब देखो a farmer using water in field, in the field जो अपनी फील्ड में वो खेत में पानी को यूज़ करता है, can also use water economically, वो भी बहुत चालाकी से, बहुत आराम से, बहुत दिमाग के साथ उसको यूज़ कर सकता है। Maybe you have heard, तुम ज़रूर सुने होगे आप लोगों ने ड्रिप इरिगेशन के बारे में, जो कि हमारे राजस्थान, हरियाणा, पंजाब साइड में थोड़ा सा मतलब होता है। ड्रिप इरिगेशन क्या होता है, इसमें पाइप के थ्रू, मतलब ये एक ये टेक्निक है सिंचाई करने का, इसीलिए इसमें बताया जा रहा है कि ड्रिप इरिगेशन की तरह ही हमें और बहुत सारी टेक्निक निकालनी चाहिए जिससे हमारा water भी सेव हो और हमारे, हमारी खेती भी अच्छे से हो और हमारे प्लांट्स को कोई मतलब वो भी ना हो। तो ड्रिप इरिगेशन में क्या होता है, drip, drip irrigation is a technique of watering plants by making use of narrow tubules. अभी हम दिखाएंगे कैसे वो ट्यूब के through which deliver water directly at the base of the plant. इसमें क्या होता है, पाइप छोटे-छोटे लगा दिए जाते हैं डायरेक्ट उनके बेस में, यानी जड़ों में प्लांट के, और वहाँ से वैसे बूंद बूंद पानी गिरता रहता है, यानी ड्रिप नाम से ही आपको पता चल रहा होगा ड्रिप इरिगेशन के बारे में। अब एक केस स्टडी में क्या हुआ, कि गुजरात के कच्छ में एक एरिया था जहाँ पे बहुत ही एरेटिक रेनफॉल था, मतलब बहुत ही आ, कम रेनफॉल था, आप कह सकते हो बहुत ही इरेगुलर रेनफॉल था। वहाँ पे क्या हुआ, लोग जो है फ्रेश water को, मतलब बेसिकली मैं आपको बता दे रही हूँ, वहाँ पे लोगों ने एक पहल शुरू करी इन 1989, लगभग 1990 के आसपास विलेजर्स जो थे, और एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन था, यानी कि गवर्नमेंट का उसमें कोई हाथ नहीं था। और गुजरात के कच्छ में जहाँ पे इतनी water की प्रॉब्लम होती थी, लोग क्या किए, water हार्वेस्टिंग शुरू करे। रेन water को हार्वेस्ट करते थे लोग और बहुत बड़े बड़े डैम वहाँ पे रखे। और एक इंपॉर्टेंट फैक्टर निकल के आया कि यानी कि लोग इतने अच्छे से वहाँ पे मैनेज किए कि पानी जो है ग्राउंड अंडरग्राउंड तक पानी को पहुँचाए और वहाँ पे जो है लोगों को अब पानी की बिल्कुल भी कमी नहीं होती। According to the farmer the wells have water how to the, मतलब इन लोगों से इस एक्टिविटी के इस एक्टिविटी में हमें यही सीखने को मिल रहा है कि वहाँ पे कच्छ गुजरात में इतना कमी होते हुए पानी का लोगों ने ठान ली, तो उन लोगों ने इतने अच्छे से मैनेज किया कि लोगों को आज वहाँ पे इरिगेशन के लिए भी कम नहीं पड़ता है और बिल्कुल भी पानी वेस्ट भी नहीं करते हैं, इतने अच्छे से यूटिलाइज़ करते हैं पानी को, इतना अच्छे से उन लोगों ने क्या किया, रिस्टोर किया, ठीक है, फिर उसको यूज़ किया। इसके इस स्टडी में यही है, इससे हमें भी सीखने को मिलता है इंसान चाहे तो कुछ भी कर सकता है। ये देखो अपना है drip irrigation in a field, कैसे पाइप को जड़ों तक पहुंचाया जा रहा है, इससे पानी बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होता है। पानी अगर देखो वैसे डाला जाए तो बहुत ज़्यादा वेस्ट होगा, ऐसे जड़ों तक पहुंचा दिया जा रहा है, हमारा फसल भी अच्छे से हो जा रहा है। अब एक चीज़ देखने लायक है कि what role you can play, आप क्या प्ले कर सकते हो, आप क्या इस water की जो water वेस्ट हो रहा है या फिर water के यूटिलाइजेशन में हमें क्या आप रोल प्ले कर सकते हो, ये अब आपको बताना है। Have you ever shown concern if you saw tap leaking in your house? आपने देखा कभी स्कूल में देखा या फिर किसी भी प्लेस पे आपने कभी कोई कंसर्न दिखाया कि नहीं दिखाया कि टैप लीक हो रहा है कि नहीं? अगर आप लोगों ने नहीं सोचा उसके बारे में तो आपसे आप सोचना शुरू कर दो, क्योंकि अब आप तो आप लोगों को चैप्टर के थ्रू भी बताया जा रहा है। ये सब तो कॉमन सा वो होता है, नॉलेज होता है जिसको हमें बताना चाहिए अपने आसपास। Leaking taps waste a lot of water, you must make efforts to stop this leakage. आपको इस लीकेज को रोकने के लिए जो एफर्ट डालना है आप अपने पेरेंट्स से बताओ, टीचर से बताओ, बट उसे स्टॉप करवाओ, ये आपकी ड्यूटी है, इट्स योर ड्यूटी, ओके। तो अब आपसे आज से आपको लीकेज कहीं पे भी दिख रहा है टैप्स में तो उसको आपको बंद करना है, okay. There are a number of ways you can adopt to minimise the wastage of water. बहुत सारे ऐसे काम है जिसमें आप जो है आप वेस्टेज ऑफ water को आप कंट्रोल कर सकते हो। अब देखते हैं इसमें क्या क्या है। जैसे कि आप क्या कर सकते हैं, टर्न ऑफ वाइल ब्रशिंग। आप देखो टैप को खुला छोड़ देते हो, उसको बंद करो जब आप ब्रश कर रहे हो। और फ्लोर को mop the floor instead of washing. अब आप फ्लोर को धुलोगे तो जाहिर सी बात है वहाँ पे ज़्यादा पानी लगेगा, तो आप क्या करो उस पर पोछा लगा दो कपड़े से करके, तो कम पानी लगेगा। ऐसे ही बहुत सारी चीज़ें हैं, आप water को बहुत वाइजली यूज़ करो। अब आप कार को धुल रहे हो पाइप से तो कार को आप पोंछ दो। बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको आप ऐसे धुलते हो ज़्यादा पानी लगता है उसको आप पोंछ के ऐसे गीला कपड़ा करके पोछा टाइप में आप लगा दो तो बहुत पानी water सेव होगा। ऐसे आपके वॉशरूम में भी है, ऐसे आपके किचन में है, बहुत सारी चीज़ें अगर आप ध्यान से देखोगे तो बहुत सारी चीज़ें दिखेगा। अब इफेक्ट क्या होगा, effect of water scarcity on plants. You must have seen potted plants, okay. वो क्या होते हैं, अल्टीमेटली वो सूखते रहते हैं बेचारे, dry up if they did not get water even for a few days. अगर वो कुछ दिन पानी नहीं पाते हैं प्लांट्स तो वो सूखने लगते हैं। और आपने चैप्टर फर्स्ट में ही पढ़ा था, you have already learned in chapter one that plants need water to get nutrition. अब प्लांट्स को अगर न्यूट्रिशन चाहिए उनके सॉइल से या फिर जो उनका फूड होता है उनको बनाना हो, the plants need water to get nutrition from the soil to prepare their food. Plants को water की ज़रूरत पड़ती ही है, अगर उनको मिट्टी से उनको न्यूट्रिशन लेना है या फिर उन्हें फूड प्रिपेयर करना है तो उन्हें पानी की ज़रूरत है, water की ज़रूरत है। Just imagine the consequences if water is not available to plants. अगर प्लांट्स के लिए water अवेलेबल नहीं होगा तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या क्या होंगे, आप खुद सोचो ज़रा, क्या हुआ, कितना अलार्मिंग सिचुएशन है, मतलब उसका परिणाम क्या होगा। The green character of the planet shall be lost. तो जो हमारे इस अर्थ पे, हमारी जो प्यारी सी अर्थ है, इस पे अगर ग्रीन चीज़ें सारी, ग्रीन कैरेक्टर सारे हट जाएं तो फिर क्या होगा। दिस मे मीन, इसका क्या मतलब है कि सारे जितने भी लाइफ है, जितने भी जीव हैं, जितने भी इंसान हैं, सब क्या हो, जितने भी लिविंग बॉडीज़ हैं, सब खत्म हो जाएंगे। For a world without plants shall mean no food, no oxygen, not enough rain and बहुत सारे ऐसे काउंटलेस अदर प्रॉब्लम्स हम फेस कर सकते हैं अगर प्लांट को water नहीं मिला, मतलब water नहीं मिला तो कोई नहीं रहेगा। तो ठीक है, यानी कि इन्यूमरेबल, हम काउंट ही नहीं कर सकते, इतनी सारी प्रॉब्लम्स आएंगी विदाउट water. अब हम देखेंगे एक सक्सेसफुल इनिशिएटिव क्या लिया गया। राजस्थान जो है वो हॉट एंड ड्राई प्लेस है, ये सबको पता है। अब वहाँ पे जो है natural scarcity of water was met by या सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट। यहाँ पे भी एक एक्सपेरिमेंट किया गया। एक गांव के लोग होते हैं, वो सोशल वर्कर होते हैं, वो ट्रांसफॉर्म कर दिए एक ड्राई एरिया को, यानी कि अलवर डिस्ट्रिक्ट है राजस्थान में, उसको उन्होंने ड्राई एरिया को ग्रीन प्लेस में कन्वर्ट कर दिया। They have revived the dried up rivers, और पांच रिवर वहाँ पे था, उसमें उन्होंने क्या किया, उन्होंने पानी को फ्लो करवा दिया, मतलब कि वहाँ पे पानी की कमी नहीं है। ये है अलवर डिस्ट्रिक्ट की बात। कंस्ट्रक्टिंग water हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर, कि कैसे उन्होंने किया, अभी हमने water हार्वेस्टिंग के बारे में सुना ना, इसी स्ट्रक्चर से गांव के लोगों ने इतना अच्छा काम कर डाला उस डिस्ट्रिक्ट के लोगों ने। तो यहाँ पे हमारा चैप्टर ख़त्म होता है, हमारा जल हमारा जीवन। सो गाइज आई होप बहुत कुछ आप लोगों ने सीखा होगा। अगर वाकई आप लोगों ने बहुत कुछ सीखा है तो इसे लाइक करो और शेयर करो, and thank you for watching.